मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में अक्षय आंवला नवमी कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदी पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को आंवला नवमी मनाई जाती है और इसे अक्षय नवमी के नाम से भी जाना जाता है। आंवला नवमी के दिन व्रत रखने से और आंवले के पेड़ की पूजा करने से पुत्र की प्राप्ति होती है, सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। ऐसी मान्यता है कि आंवला के पेड़ में भगवान विष्णु निवास करते हैं, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करने से पुण्य की प्राप्ति होती है और इस दिन दान पुण्य करने का विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि से लेकर कार्तिक मास के पूर्णिमा तिथि तक भगवान विष्णु आंवले के पेड़ में विराजमान रहते हैं, इसलिए अक्षय नवमी के दिन विधिवत आंवले के पेड़ की पूजा करने के साथ इसकी छाया में बैठकर भोजन करना शुभ माना जाता है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, आंवला नवमी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लें और किसी भी आंवले के पेड़ के नीचे जाकर पूजा करने की व्यवस्था करें और शुभ मुहूर्त में आंवले के पेड़ की पूजा करें। सबसे पहले आंवले के पेड़ की जड़ में जल और दूध अर्पित करें, फिर फूल माला, अक्षत रोली, चंदन, फल, मिठाई आदि अर्पित करें। इसके पश्चात रक्षा सूत्र या कच्चा सूत्र लपेटकर आंवले के पेड़ में 8 या 108 बार परिक्रमा करते हुए पेड़ में लपेट दें। इसके बाद भगवान विष्णु का ध्यान करके उनकी पूजा अर्चना करें और अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि के लिए प्रार्थना करें। फिर पूजा समाप्त होने के बाद आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करें। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में अक्षय आंवला नवमी 18 नवंबर दिन बुधवार को मनाई जाएगी।
अक्षय नवमी पूजा करने का शुभ मुहूर्त है सुबह छः बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। यानी पूजा करने की कुल अवधि है पाँच घंटे तेईस मिनट। नवमी तिथि प्रारंभ होगी 18 नवंबर 2026 को सुबह छः बजकर चार मिनट पर। नवमी तिथि समाप्त होगी उन्नीस नवंबर 2026 को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर।